गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। पिछली कक्षाओं में हम लोगों ने एक नया टॉपिक शुरू किया था, प्रकृतिवाद, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने प्रकृतिवाद का अर्थ पढ़ा था, प्रकृतिवादी दर्शन की तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा पढ़ी थी, प्रकृतिवाद के मूलभूत सिद्धांत पढ़े थे, प्रकृतिवाद के रूप पढ़े थे, और आज हम अब उसी के आगे एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं, प्रकृतिवाद और शिक्षा के उद्देश्य। यानी प्रकृतिवाद के अनुसार शिक्षा के क्या उद्देश्य होने चाहिए, उसके बारे में आज अध्ययन करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि इसके पूर्व में हम लोगों ने जो भी अध्ययन किया है उसमें आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी, आप लोगों को आसानी से वो चीज़ें समझ में आ गए होंगे। तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं, प्रकृतिवाद तथा शिक्षा के उद्देश्य। तो अगर देखा जाए तो प्रकृतिवादी जो है वो शिक्षा के उद्देश्यों के बारे में एकमत नहीं है। समस्त, चूँकि प्रकृतिवाद के इसके पहले भी हम लोगों ने प्रकृतिवाद के अलग-अलग रूप पढ़े थे तो आपको पता है, और प्रकृतिवादी कई सारे प्रकृतिवादी हैं, तो जाहिर सी बात है विचारों में एक रूप, रूपता नहीं है। लेकिन फिर भी अगर उनका उन सारे विचारकों की विचारधाराओं को हम एकत्र करें तो कुछ शिक्षा के उद्देश्य निकल कर आते हैं जो इस प्रकार हैं, जिसमें सबसे पहला है जैसा मानव यंत्र को पूर्ण बनाना। तो याद होगा आप लोगों को पिछली कक्षा में हम लोगों ने पढ़ा था, जो प्रकृतिवाद के रूप पढ़े थे उसमें एक प्रकृतिवाद का रूप था यंत्रवादी प्रकृतिवाद। तो यंत्रवादी प्रकृतिवाद ये मानता है कि ये जो संपूर्ण संपूर्ण सृष्टि है ये एक प्राणविहीन यंत्र है और इसके संचालन में किसी भी तरह की कोई आध्यात्मिक तत्व का कोई योगदान नहीं है। तो जाहिर सी बात है अगर ये पूरी सृष्टि एक विशाल यंत्र है तो फिर मानव भी क्या है, एक यंत्र ही हुआ। तो शिक्षा का उद्देश्य इन्होंने माना है, सबसे प्रमुख उद्देश्य माना है मानव यंत्र को पूर्ण बनाना, कि अगर मानव अगर एक यंत्र है तो इसको परफेक्ट ह्यूमन मशीन कैसे बनाना है। क्योंकि हम आप, आप हम लोग देखते हैं कि अच्छी मशीन वो होती है जो विपरीत परिस्थितियों में भी अच्छा साथ दे और अच्छे से वर्क करे। तो यहाँ पर ये है, प्रकृतिवादियों का मानना है कि चूँकि मनुष्य के जीवन में हमेशा निरंतर उतार चढ़ाव आते रहते हैं, तो ह्यूमन मशीन तभी अच्छी मानी जाएगी जब वो हर परिस्थिति का डटकर सामना कर पाए। तो इन्होंने शिक्षा का सबसे पहला उद्देश्य माना है कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो मानव को एक परफेक्ट ह्यूमन मशीन के रूप में डेवलप करे। तो सबसे पहला शिक्षा का उद्देश्य ये है। इसके अलावा दूसरा जो उद्देश्य है, वर्तमान तथा भावी प्रसन्नता व सुख की प्राप्ति, attainment of present and future happiness.
तो वर्तमान तथा भावी प्रसन्नता व सुख की प्राप्ति के अंतर्गत हम देखें तो इसके अंतर्गत चूँकि हम लोगों ने जब प्रकृतिवाद की तत्व मीमांसा पढ़ी थी तो उसमें हम लोगों ने ये देखा था कि ये इनका विश्वास था कि इनके अनुसार ये भौतिक जगत ही सत्य है, भौतिक जगत से परे कोई अन्य जगत नहीं है। तो जब कोई आध्यात्मिक जगत पर इनका कोई विश्वास ही नहीं है तो इनके कोई आध्यात्मिक लक्ष्य भी लक्ष्य भी नहीं है। तो इनका जो प्रमुख और शिक्षा का उद्देश्य निकल के आता है, दूसरा प्रमुख शिक्षा का उद्देश्य निकल के आता है, वो है वर्तमान तथा भावी प्रसन्नता व सुख की प्राप्ति। यानी शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बालक को वर्तमान में भी प्रसन्न रहे और भविष्य में भी प्रसन्न रखे। तो वर्तमान में भी कैसे प्रसन्न रखने से आशय यहाँ पर यह है कि जो वर्तमान समय की सबसे ज़्यादा अमनोवैज्ञानिक शिक्षा है, जिसमें बालक को इतना ज़्यादा प्रेशराइज किया जाता है पढ़ाई लिखाई के लिए, तो उसके लिए इन्होंने ये कहा कि मतलब शिक्षा इस प्रकार से होनी चाहिए कि बालक का वर्तमान समय में सही ढंग से डेवलप हो, जैसी उसकी रुचियाँ, आवश्यकताएँ और अभिवृत्तियाँ हैं उसके अनुसार उसे विकसित होने दिया जाए, उसके क्रम को न बिगाड़ा जाए। और जब वो इस तरह से स्वाभाविक नेचुरल डेवलपमेंट होगा उसका, तो उसका आगे का जो फ्यूचर में भी वो सही डेवलपमेंट होगा, क्योंकि वो एक एक सीढ़ी चढ़ के जाएगा। तो इसलिए दूसरा शिक्षा का इन्होंने प्रमुख उद्देश्य माना है कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बालक को वर्तमान समय में भी सुखी रखे और भविष्य में भी सुखी रखे। इसके बाद तीसरा जो प्रमुख शिक्षा का उद्देश्य है वह है जीवन संघर्ष के लिए तैयार करना। तो प्रकृतिवादियों का ये विश्वास है कि जो जीवन है वो निरंतर संघर्षशील है, उसमें हमेशा बदलाव होते रहते हैं, कभी उतार आता है कभी चढ़ाव आता है। तो जाहिर सी बात है ये जो उतार चढ़ाव लाइफ में आता है, तो इस उतार चढ़ाव का डट कर सामना करने के लिए शिक्षा बालक में ऐसी योग्यताओं का विकास करे ताकि वह जीवन का संघर्ष आसानी से कर पाए। वरना अगर बालक में इन गुणों का विकास नहीं होगा, इन क्षमताओं का विकास नहीं होगा, तो अगर कुछ भी उसके जीवन में उतार चढ़ाव आता है तो वो क्या होगा, वो टूट जाएगा या उन परिस्थितियों का डट कर सामना नहीं कर पाएगा। तो इसलिए इन्होंने प्रकृतिवादियों ने शिक्षा का एक और प्रमुख उद्देश्य माना है कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बालक को जीवन संघर्ष के लिए तैयार कर सके। जैसा कि हम लोगों ने इसके पहले जो हम लोगों ने जो डार्विन के तीन सिद्धांत पढ़े थे, adaptation to environment, struggle for existence और सर्वाइवल ऑफ the fittest, तो उसमें जो दूसरा था ना स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, यानी जीवन के लिए संघर्ष करना पड़ता है। तो संघर्ष हर व्यक्ति को करना पड़ेगा, चाहे वो संपन्न व्यक्ति हो, चाहे गरीब व्यक्ति हो, चाहे बड़ा व्यक्ति हो, चाहे छोटा व्यक्ति हो, चाहे जिस स्तर का व्यक्ति हो, संघर्ष सबकी लाइफ में है। तो इन, इनका ये मानना है कि शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए कि बालक को जब सबकी लाइफ में संघर्ष होना ही होना है तो बालक में इन योग्यताओं का विकास करे शिक्षा, ताकि वह अपनी जीवन में आने वाली किसी भी परिस्थिति का डटकर सामना कर पाए। फिर इसके बाद जो और अगला जो शिक्षा का उद्देश्य निकल के आता है वो है वातावरण के साथ अनुकूलन, यानी एडाप्टेशन टू एनवायरनमेंट। तो वातावरण के साथ अनुकूलन तो ये भी हम लोगों ने जो जैविक प्रकृतिवाद के अंतर्गत पढ़ा था कि मतलब ये प्रकृति का नियम है कि जो प्रकृति के साथ अनुकूलन स्थापित कर, जितना ज़्यादा अनुकूलन स्थापित कर पाता है वो उतना ज़्यादा सुखी रहता है, और जो प्रजाति या जो व्यक्ति अपने वातावरण के साथ अनुकूलन नहीं स्थापित कर पाता उसका जीवन संघर्ष में रहता है और कई बार तो जीवन भी समाप्त हो जाता है। अब यहाँ पर जो वातावरण के साथ अनुकूलन की बात हो रही है तो यहाँ पर दो तरह के वातावरण की बात हो रही है। एक तो वातावरण जो हमारा प्राकृतिक वातावरण है, इसके साथ अगर हम बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ करेंगे तो समस्या हो जाएगी और हम एक तरह से हम अपनी ही कब्र खोदेंगे। जैसे अगर हम वर्तमान समय की अगर देखें तो वर्तमान समय में परिस्थितियाँ बदल रही हैं, पर्यावरण बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है और उसका उसका भी कहीं ना कहीं क्रेडिट हम ही लोगों को जाता है। हम लोगों ने इस प्रकृति का इतना अंधाधुंध दोहन किया है जिसकी वजह से वजह से ग्लोबल वार्मिंग है या ओजोन परत क्षय है या जो कुछ भी आपको समस्याएँ पर्यावरण में दिखाई दे रही हैं वो सब कहीं ना कहीं मनुष्य की देन है। तो कहने का मतलब ये है कि इन बदलती परिस्थितियों के अनुसार अगर मनुष्य में इन क्षमताओं का विकास नहीं हुआ कि वो अपना समायोजन इन परिस्थितियों के साथ कर पाए तो उसका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। तो इन्होंने ये माना है कि वातावरण मतलब शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए वातावरण के साथ अनुकूलन, यानी कि वह व्यक्ति में शिक्षा व्यक्ति में उन क्षमताओं का विकास करे जिससे कि वह अपने वातावरण के साथ अनुकूलन स्थापित कर पाए। अब यहाँ वातावरण के जैसे हम, हमने अभी अभी चर्चा की, वातावरण के अंतर्गत दो वातावरण की बात हो रही है, एक आपका ये प्राकृतिक वातावरण और एक सामाजिक वातावरण। मतलब सामाजिक वातावरण से ऐसे यहाँ पर यह है कि अगर आप अपने समाज में भी समायोजन नहीं स्थापित कर पा रहे पा रहे जहाँ मान लीजिए जहाँ आप काम करते हैं, जॉब करते हैं या जो आपका आस पड़ोस है, तो उसमें अगर आप समायोजन नहीं कर पा रहे हैं तो भी समस्या हो जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि जैसा भी वातावरण है उसके अनुसार समायोजन करने की क्षमता विकसित करे शिक्षा, ये भी शिक्षा का उद्देश्य प्रकृतिवादियों ने माना है। फिर इसके बाद है जातीय प्राप्तियों का सुधार, एम्पावरमेंट ऑफ रेशियल गेन्स। ठीक है, जातीय प्राप्तियों का सुधार से यहाँ पर आशय ये है कि जो हमारी सभ्यता और संस्कृति है, जो कि हमारी रेशियल गेन्स हैं, यानी जो हमारे पीढ़ी दर पीढ़ी के अनुभव हैं, जो प्राचीन समय से अब तक जो हम लोगों ने ज्ञान अर्जित किया है, जो हमारी सभ्यता और संस्कृति के रूप में हमारे सामने है, तो ये हम वंशानुक्रम द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। इसको हम केवल शिक्षा के माध्यम से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। शिक्षा के माध्यम से ही हम अपनी सभ्यता और संस्कृति को प्रिजर्व रख सकते हैं, उसका संरक्षण कर सकते हैं, उसमें संवर्धन कर सकते हैं और उसका हस्तांतरण कर सकते हैं। तो जातीय प्राप्तियों में सुधार से आशय यहाँ पर ये है कि अगर मतलब शिक्षा का एक उद्देश्य ये भी होना चाहिए कि जो भी हमारे पूर्वजों के अनुभव हैं, जो हमारी सभ्यता और संस्कृति के रूप में हैं, जो हमें मानव बनाते हैं, तो वो चूँकि वंशानुक्रम के माध्यम से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र नहीं हो सकते, तो वो शिक्षा के माध्यम से हो सकते हैं। तो शिक्षा का एक प्रमुख और उद्देश्य ये बन जाता है कि ये जो हमारे पूर्वजों के अनुभव हैं या जो हमारी सभ्यता संस्कृति है, बालक में इस सभ्यता संस्कृति का ज्ञान करा के इसका संरक्षण, इसका संवर्धन और इसका हस्तांतरण करने की योग्यता विकसित करना। फिर इसके बाद है नेचुरल डेवलपमेंट या प्राकृतिक विकास। प्रकृतिवादियों ने इस बात पर बहुत ज़्यादा जोर दिया है कि वर्तमान समय में बालक का अप्राकृतिक ढंग से विकास किया जा रहा है, यानी बालक को लघु प्रौढ़ समझा जा रहा है, उसका, उसको उसकी विकास की अवस्थाओं के अनुसार डेवलप नहीं होने दिया जाता, बल्कि हम ज़बरदस्ती उस पर सब कुछ थोप रहे हैं उसकी प्रकृति के विपरीत। जैसे छोटा बच्चा है, छोटा बच्चे की स्वाभाविक रुचि होती है खेलने कूदने में, क्रियाएं करने में और चीज़ों को, को जिज्ञासु ढंग से देखने में और उनको समझने में, लेकिन हमें हम ज़बरदस्ती उसको दुनिया के नियमों में, दुनिया के आदतों में और दुनिया की जो पढ़ाई लिखाई और ये सारा सब, इन सब चीज़ों में ज़बरदस्ती, जबकि उसकी अभी खेलने कूदने की एज है, लेकिन हम उसको ज़बरदस्ती इन चीज़ों से लाद देते हैं, जिससे उसका स्वाभाविक विकास नहीं होता। प्रकृतिवाद प्रकृतिवादियों ने कहा है कि हे पिता लोगों, आप इन कोमल बच्चों को क्यों कलुषित करते हैं? ये कुछ दिन में, कुछ दिन में ही समाप्त होने वाले दिन क्यों समाप्त किए दे रहे हैं? और अगर आप इनके विकास के क्रम को आप अगर बदलेंगे तो आप कच्चे फल तोड़ेंगे और उन फलों में न स्वाद होगा न सुगंध होगी। यानी हमें बच्चों को लघु प्रौढ़ नहीं समझना है, बल्कि जिस आयु वर्ग का बच्चा है उसको उस आयु के हिसाब से विकसित होने का अवसर देना है। तो शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य ये माना है कि शिक्षा ऐसी हो जो बालक का प्राकृतिक विकास करे, मतलब आर्टिफिशियल तरीके से नहीं। जैसे आप देखते हो कि बाज़ार में जो फल मिलते हैं वो आर्टिफिशियल तरीके से पकाए जाते हैं, तो आप देखते हो उनके साइड इफ़ेक्ट देखिए, ना तो उनमें वो वाली स्वाद होता है जो नेचुरल तरीके से जब कोई फल पकता है तो उसका जो नेचुरल सुगंध होता है और जो नेचुरल स्वाद होता है वो आर्टिफिशियल तरीके से पकाए फल में नहीं होता। यही हाल बच्चों में भी। आज आप देखो वर्तमान समय में तो बच्चों में इतना ज़्यादा कुंठा, इतना ज़्यादा आक्रामकता और इतना ज़्यादा आ, मतलब आत्मविश्वास की कमी, आप ये देखोगे तो ये या सब कुछ होते हुए भी संतुष्ट ना होना, तो कहने का कहीं ना कहीं ऐसे ये है कि हमने बच्चों को स्वाभाविक ढंग से विकसित नहीं होने दिया, हमने उनके विकास के क्रम को बिगाड़ा है, इसीलिए वर्तमान समय में आपको जितनी भी समस्याएँ आपको दिखाई देती हैं वो इसीलिए दिखाई देती हैं। फिर इसके बाद अगला जो प्रमुख शिक्षा का उद्देश्य माना है इन्होंने वो है वैयक्तिकता का अनियंत्रित विकास। वैयक्तिकता का अनियंत्रित विकास से यहाँ पर ये आशय है autonomous autonomous development of individuality. तो अगर आप ये देखो तो वैयक्तिक विभिन्नता का सिद्धांत ये कहता है कि संसार के कोई भी व्यक्ति दो कोई भी दो व्यक्ति एक समान नहीं हो सकते, यानी संसार के सारे व्यक्तियों में रुचि, योग्यता, क्षमता, बुद्धि इत्यादि पर हमें व्यापक अंतर दिखाई देता है। तो अगर कहा प्रकृतिवादियों का मानना है कि जब बालकों में इंडिविजुअल डिफरेंस है तो हमें सबके लिए समान शिक्षा का प्रावधान नहीं करना चाहिए और हमें सबको एक ही रूप में या एक ही डंडे से हाँकना नहीं चाहिए, बल्कि जो बालक, जिस बालक में जैसा खूबी है उसके हिसाब से उसका विकास होना चाहिए, अनियंत्रित विकास। आप ये देखो, इन इस शब्द पर इन्होंने जोर डाला है अनियंत्रित विकास, यानी जो विकास हो रहा है उसको हमें कंट्रोल नहीं करना, क्योंकि अगर हम कंट्रोल करेंगे तो उसका जो स्वाभाविक विकास होगा वो नहीं होगा। कहीं ना कहीं हम अपनी विचारधारा, अपनी जो रुचियाँ या अपनी जो इच्छाएँ हैं वो कहीं ना कहीं हम बच्चों पर लाद देंगे और इस तरह से वो जो बनना, जो बन सकता था हम उसको बनने नहीं देंगे। तो इसका कहने, इनका कहने का मतलब ये है कि शिक्षा ऐसी हो जो बालक का अनियंत्रित विकास करे, यानी उसकी जो वैयक्तिक विभिन्नता है, उसमें जो क्रिएटिविटी है उसके हिसाब से उसको विकसित होने दें और उसका अनियंत्रित विकास होने दें, यानी उसको किसी भी तरह का, उसमें किसी भी तरह का कोई कंट्रोल ना हम लागू करें। तो शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य इन्होंने ये माना है। तो आज की कक्षा में इतना ही। कल हम इसके आगे नया टॉपिक शुरू करेंगे जिसमें प्रकृतिवाद और पाठ्यक्रम वगैरह के बारे में अध्ययन करेंगे। आज की कक्षा में इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।